नमस्कार दोस्तों, आज हम early vedicage के politicalorganization के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हमने सोशल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ा और वैदिक सोसाइटी के बारे में जाना। तो चलिए हम पॉइंट्स के थ्रू कवर करते हैं कि क्या क्या politicalorganization early vedicage में था। पहला पॉइंट है the politicalorganization of the early Vedic people was mostly tribal, मतलब वो कबीला बना के रहते थे, उनकी जो politicalorganization थी। दूसरा है the tribe was led by the chief, her tribe का एक मुखिया होता था। Who led the war of the cattle, वो वॉर के समय में अपने लोग का भी नेतृत्व करता था। Was also the protector of the entire group, और साथ ही साथ अपने लोगों की भी रक्षा करना उसी का काम होता था। फिर तीसरा पॉइंट है किनशिप वॉज द हेरिडेटरी, मुखिया का बेटा ही अगला मुखिया होगा, कुछ ऐसा ही सिस्टम था, था कि मतलब चीज़ें हेरिडेटरी थी। नेक्स्ट पॉइंट है chief was required to be like Indra in valour, Mitra in kindness and Varun in virtues. राजा के अंदर ऐसे गुण होने चाहिए थे कि जैसे कि वीरता और शौर्यता इंद्र के अंदर है, नेकी और दयालु मित्र के अंदर होता है और गुण वरुण के अंदर होता है। ये सारी क्वालिटीज़ थे जो कि एक राजा के अंदर होना चाहिए था। फिर नेक्स्ट पॉइंट है king was the centre of the administration. राजा के इर्द गिर्द सारी पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ होती थी जो राजा को हेल्प करती थी, मतलब अथॉरिटी चलाने को। King was assisted by number of officials like purohit, priest, senani, army general, gramini, village headman, स्पास, spice. पुरोहित मतलब होता है कि जो पंडित होते हैं उन्हें पुरोहित कहते हैं हम, और जो सेनानी होते हैं उन, वो आर्मी जनरल, मतलब कि जो वॉर के टाइम पे अपने आर्मी को लीड करता हो। ग्रामीणी मतलब विलेज हेडमैन, मतलब कि जो गांव का मुखिया होता है, और स्पास मतलब स्पाइस मतलब जासूस। ये सारे लोग मिल के राजा को मदद करते थे अपना पूरा एक साम्राज्य चलाने में। नेक्स्ट पॉइंट है purohit was the guide, philosopher and friend of the king. पुरोहित मतलब जो ब्राह्मण होता था वो किंग के काफ़ी करीब होता था, उसको उसकी काफ़ी मदद करता था एक राज्य को चलाने में। <clears throat> दूसरा पॉइंट है Vashishtha and Vishwamitra was two famous purohit of the Rigvedic time. Vashishtha और विश्वामित्र ये दो बहुत ही फेमस पुरोहित ब्राह्मण है ऋग्वैदिक टाइम के। तीसरा पॉइंट है king did not maintain any regular और स्टैंडिंग आर्मी। किंग के पास कोई रेगुलर और स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी। क्यों? क्योंकि एक ये एक tribal कम्युनिटी थी। जब भी वॉर होता था और लोगों की ज़रूरत होती थी कि होती थी तो पूरा एक पूरा ट्राइब मिलके वॉर में इन्वॉल्व होता था। नेक्स्ट पॉइंट है the army mainly consist of patti मतलब इन्फेंट्री एंड रथीस मतलब चैरियट वॉरियर। जो आर्मी होता था आर्मी जो मेनली उनकी पूरी जो आर्मी होती है उसके अंदर पट, पट्टी मतलब इन्फेंट्री, इन्फेंट्री मतलब होता है जो आ, थल सेना होती है जो पैदल चलती है उनको हम इन्फेंट्री कहते हैं। और रथिन्स होते हैं जो चैरियट, जो घुड़सवार जिनके पास रथ होता है उनको हम चैरियट वॉरियर कहते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है the soldiers were organise into units known as Sarda, Vrat and Gana. जो सोल्जर्स थे कुछ इस तरह से वर्क इन वॉर के टाइम पे उनकी यूनिट ऑर्गेनाइज रहती थी। फिर नेक्स्ट पॉइंट है there is no mention of tax collecting officers. Early Rigvedic time पे हमको, हमें किसी भी प्रकार, प्रकार का कोई भी टैक्स कलेक्टिंग ऑफिसर्स का एविडेंस नहीं मिला हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है Bali refers to an offering made to God. बलि का मतलब होता था जब भी भगवान को किसी प्रकार का चढ़ावा चढ़ाया जाता था उसे हम बलि कहते थे। It also means tribute offered by the clansman to the Rajan. Chief को भी किसी भी प्रकार का जो हम ट्रिब्यूट देते थे, मतलब चाहे वो ग्रेन्स हो या कोई कैटल हो, हम उनको जब देते थे तो उसको भी हम बलि कहते थे। फिर लास्ट पॉइंट है the lowest unit of the administration was the family और कुल। जो लोवेस्ट यूनिट था एडमिनिस्ट्रेशन का वो था फैमिली और कुल। And its chief was known as Grihapati. जो घर का जो मुखिया होता था उसको हम गृहपति और कुलपति कहते थे, जो कि घर को चलाता था, घर पे जिसका कंट्रोल होता था। ये जो नेक्स्ट पॉइंट है group of Kul constitute a village which was called Gram and the village officers was called Gramini. मतलब ग्रुप को मिला के एक गांव, एक गांव बनता था और उस गांव का जो हेड होता था उसे हम ग्रामिनी कहते थे। फिर से, फिर यहाँ पे अगला, अगला पॉइंट है the village Gramini led the villagers in the time of the war. War के समय में जो ये गांव का मुखिया होता था, जो कि ग्राम, जो ग्रामीणी था, वो वॉर के समय में इन विलेजर्स को, इन विलेजर्स का मतलब नेतृत्व करता था। नेक्स्ट पॉइंट है several villages together form Vis और clan and its chief was called Vispati. कई गांवों को मिला के विश और क्लैन बनता था और उस क्लैन का जो मुखिया होता था उसे हम विस्पति कहते थे। फिर नेक्स्ट पॉइंट है Vispati is also a military leader. जो विस्पति होता था वो मिलिट्री लीडर भी होता था and led his clan at the time of war. वो भी अपने क्लैन को टाइम, वॉर के टाइम पे उसका नेतृत्व करता था। फिर this tribe was known as the Jan. अब ढेर सारे ट्राइब्स को मिला के एक जन बनता था and the head of the Jan was the Gopa. जो इन सारे, इन जो, जो एक जन बनता था ट्राइब को मिला के, उनका जो हेड होता था उसे हम गोपा कहते थे। फिर सेवरल जन फॉर्म जनपद, जन से फिर जनपद मिल बनता है जिसका जो हेड होता है वो राजा और किंग होता है, जो कि जनपद का हेड होता है। देखिए जो लोकल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, आप उसको कुछ ऐसे समझ सकते हैं कि सबसे पहले जो आता था वो आता था कुल, जिसका हेड होता था कुलपति। फिर उसके बाद ढेर सारे कुल को मिला के ये ग्राम बनता था।
ग्राम। ग्राम को कौन हेड करता था? ग्रामणी। फिर ढेर सारे ग्राम को मिला के, मतलब गांव को मिला के विश या क्लैन बनता था, जिसका लीडर होता था विस्पति। फिर काफ़ी विश और क्लैंस को मिला के जन बनता था, जिसका लीडर यहाँ पे होता था गोपा। फिर काफ़ी जन को मिला के हम आगे देखेंगे जनपद बनता है, जिसका हेड कौन होता है? राजा, Rajan. तो ये कुछ मतलब आप देख सकते हैं कि लोकल लेवल की जो पॉलिटिक्स थी, मतलब politicalorganization था अर्ली ऋग्वैदिक एज का, कुछ इस तरीके से काम करता था। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है, five tribes of Rigveda are Yadu, Puru, Anu, Druhyu और तुर्वाशा। ये जो अर्ली मतलब ऋग्वैदिक में जो हमें पांच ट्राइब्स के नाम मिले हैं वो यदु, पुरु, अनु, ध्रुयु और तुर्वाशा हैं। They are known as five people और पंचजन। इन्हें हम फाइव पीपल या, या पंचजन भी कहते हैं। फिर नॉन इंडो ट्राइब्स जो जो है, जो जो हमको ऋग्वेदा में मिले हैं उनका नाम क्या है? अलीना, पख्ता, भलनास, शिवा और विशानिन। ये कुछ नॉन इंडो आर्यन ट्राइब्स थे। नेक्स्ट पॉइंट है battle of ten king mentioned in the Rigveda as Dasrajan took place on the bank of river Parushni और Ravi. King Sudas, chief of Tritsu Bharat, defeated the Yadu, Turvasha, Anu, Druhyu, Puru, Alina, Bhalana, Pakht and Vishna Vishanin tribe. ये जो बैटल ऑफ टेन किंग है, जिसे हम दशराजन भी कहते हैं, ये जो रिवर रावी है उसके बैंक पे, उसके किनारे पे हुआ था, जिनमें जो किंग सुदास थे, जो कि भरत ट्राइब के चीफ थे, उन्होंने दस मतलब क्लैन की कॉन्फेडरेसी थी उनको हराया था, जिस जिस युद्ध को हम दसराजन के नाम से जानते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है Sudas celebrated his victory by performing the Ashwamedha sacrifice. उन्होंने अपनी विक्ट्री को जब वो जीतते हैं तो वो अश्वमेध यज्ञ करवाते हैं उस जीत की खुशी में। नेक्स्ट है, हम देखते हैं यहाँ पे एक मैप लगा हुआ है जिसमें ट्राइब ऑफ ऋग्वेदा के जो ऋग, मतलब जितने ऋग्वैदिक ट्राइब थे अर्ली ऋग्वैदिक, उनमें उनको मेंशन किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ध्रुयु है, पुरु है, फिर यदु है, तुर्वाशा है, अनु है, यहाँ भरत ट्राइब है, यहाँ पे पुरु है। ये सारे early_vedicage के ट्राइब्स हैं जो कि सप्त सिंधु रीजन में आप देख रहे हैं, ये फैले हुए हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे हम चलते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ early_vedicage के असेंबलीज के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि किस तरह की असेंबलीज थी। तो इसमें पहले ही जो असेंबली है जिसको हम विदत कहते हैं, popular assembly in the Rigveda attended by the member of Vis और Jan and Rajan. It was place of discussion on wars and other political matters. जो विदत थी वो बहुत ही पॉपुलर असेंबली थी ऋग्वैदिक एज की, जिसमें विश और जन के जो मेंबर्स होते थे और राजा वो भी आ, मतलब पार्टिसिपेट करता था। It was the place of discussion of war and other political matters. यहाँ पे किसी भी किसी भी तरह का जो पॉलिटिकल मैटर्स कुछ होता था, क्या डिसीजन लेना है, क्या करना है, यहाँ पे वो सब मिलके डिस्कशन करते थे। दूसरा है Sabha. The Sabha is mentioned in many passages of Rigvedic polity as body of the elders. जो सभा है उसे ऋग्वैदिक पॉलिटी में बॉडी ऑफ द एल्डर्स कहा गया है। It was attended by person of noble truth, जो बहुत बड़े बड़े लोग होते थे, जैसे कि बड़े कम्युनिटी के लोग होते थे, आ, वो अटेंड करते थे इस सभा को, जैसे कि ब्राह्मण्स हो गए और रिच पैट्रन्स हो गए, जो काफ़ी अमीर लोग हुआ करते थे। It also acted as the national judicature, मतलब कि यहाँ पे कुछ नियम कानून बनते थे और किसे क्या सज़ा देनी है वो यहाँ पे तय किया जाता था। Head of the Sabha was the Sabhapati. इस सभा का एक हेड होता था जिसको हम सभापति कहते हैं। फिर तीसरा यहाँ पे पॉइंट है Samiti. The Samiti was an ordinary assembly of the tribe and its member were called Visha. जो समिति था वो एक ऑर्डिनरी असेंबली होता था ट्राइब के, ट्राइब का, और उस, उनके उनमें जो लोग बैठते थे, जो मेंबर बैठते थे, उन्हें हम विशा कहते हैं। The king attended the Samiti. King भी इस समिति को अटेंड करता था। Most important work of the Samiti was to elect the king. इस समिति में क्या होता था, जो राजा होता था, जो जो कौन चीफ होगा उन, उनको इलेक्ट किया जाता था। Head of the Samiti was known as the Pati. जो इस समिति का हेड होता था उसे पति कहा जाता था। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज हमने डिस्कस किया early_vedicage के politicalorganization के बारे में। अब मैं आपसे अगली लेक्चर के लिए मिलूँगा जब हम वहाँ के, वहाँ पे early_vedicage के इकोनॉमी के बारे में डिस्कस करेंगे।